नागौर देश का पहला ऐसा जिला बनेगा जहां पे मंदिर जो है वो बेटियों के नाम पर बनाए जा रहे हैं। और कौन कौन से मंदिर हैं जो बेटियों के नाम पे बनाए जा रहे हैं, जो आपके आगामी परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं, तो उनके बारे में हम बात करते हैं। सबसे पहले जो कल का मेन मुद्दा था, कल की जो मेन कटिंग थी, इसको ढंग से समझना है। देखो दोस्तों, भास्कर ने प्रकाशित की थी ये खबर, कल के समाचार पत्र की है, और फ्रंट जो लाइन लिखी हुई है ऊपर ही ऊपर वो लिखी हुई है कि देश का पहला जिला जहां बेटियों के नाम पर मंदिर बने हैं। देश का पहला जिला है नागौर, जहां बेटियों के नाम पर क्या बने हुए हैं मंदिर। नागौर में नौ बेटियों के नाम पर मंदिर है। नागौर में कितनी बेटियों के नाम पर मंदिर है? नौ। और फूलाबाई का एक मंदिर है जहां लोग नशा छोड़ने का संकल्प लेते हैं। भाई मंदिर है तो धार्मिक अवधारणाएं काम करेगी, यहाँ पे वैज्ञानिक प्रमाण काम नहीं करेगा। कौन सी अवधारणाएं काम करेगी? धार्मिक अवधारणाएं। और यहाँ लिखा हुआ है, मैं पढ़ के आपको सुना देता हूँ कि नागौर देश का पहला ऐसा जिला है जहाँ बेटियों के नाम से मंदिर बने हैं। यहाँ की मीराबाई, कर्माबाई, फूलाबाई, रानाबाई सब ईश्वर भक्ति में रम गई और देश इन्हें नागौर की बेटियों के रूप में जानने लगा। मीराबाई का जन्म विक्रम संवत पंद्रह सौ इकसठ में <coughs> मेड़ता में हुआ। किंवदंती है कि एक दिन मीरा के महल के पास से बारात निकल रही थी, तो दूल्हे को देखकर मीराबाई ने अपने घर वालों से पूछा कि मेरा दूल्हा कौन है? तो घर वालों ने कह दिया कि तेरे जो दूल्हे हैं वो तो भगवान श्री कृष्ण है। और तब से मीराबाई भगवान श्री कृष्ण को अपना दूल्हा मानकर, अपना पति मानकर, अपना प्रियसी मानकर पूजा अर्चना करने लगी। अब हम बात करते हैं कि वो कौन से मंदिर है। एक तो मीराबाई का मंदिर हो ही गया, इसके अलावा आठ मंदिर कौन कौन से हैं जो नागौर में बेटियों के नाम पर बने हैं। तो देखो, एक मंदिर है रानाबाई का मंदिर, ध्यान से समझना, परीक्षा के हिसाब से बड़ा उपयोगी प्रश्न है ये। एक मंदिर है रानाबाई का मंदिर, और रानाबाई का जो मंदिर है यहाँ लिखा हुआ है कि जीवित समाधि ली, इन्होंने क्या ली थी? जीवंत समाधि ली थी। और हर माह यहाँ पर क्या बढ़ता है? मेला बढ़ता है। तो रानाबाई का मंदिर कहाँ पर है? नागौर। जहां लिखा हुआ है कि राजस्थान की दूसरी मीरा के रूप में जानी जाती है। ध्यान रखना, राजस्थान की दूसरी मीराबाई अगर पूछेगा तो उत्तर क्या आएगा? रानाबाई। और मंदिर कहाँ स्थित है दोस्तों? ये ये मंदिर कहाँ पर स्थित है? नागौर में। देखो मीराबाई जो है, जो नागौर की है, मेड़ता नागौर में मीराबाई का प्रमुख मंदिर बना हुआ है। और आपको यह भी पता होना चाहिए कि जो मीराबाई है, जिनके बारे में हम बात करते हैं, जो मीराबाई है, जो वास्तविक मीराबाई है, इस मीराबाई को हम कहते हैं, ये जो वास्तविक मीराबाई है, इस मीराबाई को हम कहते हैं राजस्थान की राधा। क्या कहते हैं मीराबाई को? राजस्थान की राधा। क्योंकि मीराबाई ने जो है भगवान कृष्ण के प्रेम में कई पदावलियां लिखी है, भगवान कृष्ण को अपना पति मानकर पूजा है। तो जो मीराबाई है उसे तो हम कहते हैं राजस्थान की राधा, लेकिन जो रानाबाई है उसे हम राजस्थान की दूसरी मीराबाई कहते हैं। तो अगर प्रश्न पूछेगा कि राजस्थान की दूसरी मीराबाई कौन है, तो रानाबाई है। आगे लिखा हुआ है कि ये संत चतुरदास जी की शिष्या थी। जो रानाबाई है कौन से संत की शिष्या मानी जाती है दोस्तों?
चतुरदास जी की शिष्या थी और इन्होंने जीवन समाधि ली थी। तीन बातें याद रखनी है। रानाबाई का मंदिर नागौर में है, रानाबाई को राजस्थान की दूसरी मीराबाई कहते हैं और किसकी शिष्या थी? चतुरदास जी की शिष्या थी और वो थी जिन्होंने जीवंत क्या ली थी? समाधि। तो पहली जो बेटी है जिसके नाम पर नागौर में मंदिर बना हुआ है, रानाबाई का मंदिर। दूसरी जो माता है लोक देवी के रूप में जिसको ख्याति मिली है वो है गिगाई माता। कौन सी माता है दोस्तों? गिगाई माता। और वृक्ष के रूप में आज भी पूजा की जाती है। गिगाई माता की जो पूजा है वो वृक्ष के रूप में की जाती है। यहाँ लिखा हुआ है कि गिगाई माँ का जन्म 1730 में हुआ और मान्यता है कि शरीर त्यागने से पहले उन्होंने समी वृक्ष के सूखे पेड़ को हरा भरा बना दिया था, तभी से मंदिर में इन्हें वृक्ष के रूप में पूजा जाता है। ध्यान से समझना, इनके बारे में एक धार्मिक अवधारणा है कि सब इन्होंने जब अपना शरीर त्यागा उससे पहले समी का जो वृक्ष था, खेजड़ी का जो वृक्ष था, वो सूखा हुआ था और मरने से पहले, शरीर त्यागने से पहले इन्होंने उस वृक्ष को पुनः हरा भरा बना दिया था, इसलिए गिगाई माता के नाम से वृक्ष की पूजा की जाती है। तो ये दूसरी माता है जो किस जिले से संबंधित है? नागौर जिले से। तीसरी जो माता है लोक देवी के रूप में जिस बेटी को पूजा जा रहा है वो है श्री राजल बाई साहब। कौन सी बाई साहब है? श्री राजल बाई साहब। देखो पहली हो गई रानाबाई, दूसरी हो गई गिगाई माता और तीसरी हो गई श्री राजल बाई साहब। इनके बारे में मुख्य है कि इन्हें करणी माता का अवतार माना जाता है। इन्हें किसका अवतार माना गया है? करणी माता। वही करणी माता जिसके राजस्थान में दो प्रमुख मंदिर है। पहला मंदिर है देशनोक बीकानेर में और दूसरा प्रमुख मंदिर है उदयपुर में। जो देशनोक में है वहाँ चूहे, सर्वाधिक चूहों की देवी काबा वगैरह उस सब मैटर वहां से संबंधित है। और जो उदयपुर में करणी माता का मंदिर है वह राजस्थान का दूसरा रोपवे लगा हुआ है। और राजस्थान की वह कौन सी बेटी है, कौन सी लोक देवी है जिसका मंदिर नागौर में बना हुआ है, जिसे करणी माता का अवतार माना जाता है, तो कौन सी बाईसा है? श्री राजल बाईसा। इनके बारे में लिखा हुआ है कि उदयराज चारण के घर जन्मी श्री राजल बाईसा का जन्म विक्रम संवत पंद्रह सौ पचानवे में हुआ और लोग इन्हें करणी माता का अवतार मानते हैं। और गुजरात में और सौराष्ट्र में इनकी क्या की जाती है? पूजा। तीन प्रश्न बन चुके हैं, ध्यान रखना। दूसरी मीराबाई किसे कहते हैं? रानाबाई को। ध्यान रखना वह कौन सी लोक देवी है जिसने शरीर त्यागने से पहले समी के सूखे हुए पेड़ को हरा भरा कर दिया था और वृक्ष के रूप में जिसकी पूजा होती है तो गिगाई माता। और करणी माता का अवतार किस देवी को माना जाता है? तो श्री राजल बाईसा को। और ये सभी मंदिर कहाँ स्थित है? नागौर में। अगली माता है, अगली जो बेटी है जिसके नाम पर मंदिर है, कर्माबाई। जब हम छोटे से तब से कर्माबाई का भजन हम सुनते आ रहे हैं, भगवान कृष्ण से जुड़ा हुआ। थाली भर कर ले रखी खींचड़ो।
सुना है ना आप लोगों ने? तो वही है, इनका बनाया गया खींचड़ा खाने आते थे भगवान श्री कृष्ण। ये धार्मिक अवधारणा है। देखो, मैंने आपको पहले भी बताया कि जहां भी मंदिर की बात होगी, धर्म की बात होगी, समुदाय की बात होगी, वह धार्मिक मान्यताएं काम करेगी। जैसे मीराबाई, जैसे मीराबाई जो है, इनके बारे में जब हम पढ़ते हैं तो मीराबाई से जुड़े हुए कई प्रश्न आते हैं परीक्षा में। मीराबाई से जुड़े हुए कई प्रश्न आते हैं। पहला प्रश्न तो ये आता है कि साहब मीराबाई को मारने के लिए इनके देवर विक्रमादित्य ने जहर का प्याला भेजा था और मीराबाई ने वो प्याला पी लिया, लेकिन फिर भी मीराबाई नहीं मरी। तो कई लोग कहते हैं कि साहब क्यों नहीं मरी, कि भगवान कृष्ण का आशीर्वाद था, ये था, वो था। तो ये सब धार्मिक बातें ही तो हैं, वैज्ञानिक प्रमाण थोड़ी है। अरे जहर अगर पीती तो वास्तव में मीराबाई मरती, लेकिन धर्म ये कहता है कि साहब सबसे बड़ा क्या है, भगवान है। तो धार्मिक मान्यताएं काम करेगी। तो यहाँ भी वही बात है कि ये जो कर्माबाई है, इनका बना हुआ खींचड़ा खाने कौन आते थे, भगवान श्री कृष्ण आते थे। इनके बारे में लिखा हुआ है कि कर्माबाई का जन्म 1615 में हुआ था। इनके सरल स्वभाव पर भगवान रीझ गए और मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण इनका बनाया खींचड़ा खाने से आते थे। और कर्माबाई ने अपनी अंतिम सांस कहाँ ली थी, जगन्नाथपुरी में। अरे कहाँ ली थी, जगन्नाथपुरी। तो भगवान श्री कृष्ण किसका खींचड़ा खाने आते थे, कर्माबाई। और कर्माबाई ने अंतिम सांस कहाँ ली है, जगन्नाथपुरी में। तो चार बेटियां हो गई साहब जिनके नाम पर ये मंदिर है, रानाबाई, गिगाई माता, श्री राजल बाईसा और कर्माबाई। वापस बता दूं, राजस्थान की दूसरी मीरा रानाबाई को कहते हैं। वापस बता दूं कि शरीर त्यागने से पहले समी के सूखे पेड़ को वापस हरा भरा कर दिया गिगाई माता, तो वृक्ष के रूप में इनकी पूजा होती है। आगे बता दूं कि करणी माता का अवतार माना जाता है श्री राजल बाईसा को। और जगन्नाथपुरी में जो अंतिम सांस ली थी, जिनका बनाया हुआ खींचड़ा खाने भगवान श्री कृष्ण आते थे, वो कौन सी बाई है साहब, कर्मा बाई है। अब हम बात करते हैं आगे की, वो सुनिए ध्यान से। अगली जो माता है वो माता है दासी भादी। कौन सी माता है वो, दासी भादी। ढंग से समझना, ये कहीं भी अब तक नहीं पढ़ाया गया क्योंकि कल के पेपर में प्रकाशित हुआ है। और 100% राजस्थान का कोई सा भी एग्जाम लगे, 100% इनसे जुड़ा हुआ प्रश्न राजस्थान की कला संस्कृति में पूछा जाएगा, तो ढंग से समझ लो आप लोग। पांचवी जो माता है दासी भादी, इनके बारे में कहते हैं कि गरीबों में पूरी संपत्ति बांटकर समाधि ले ली थी। ध्यान रखो, जब मैंने आपको क्रांति पढ़ाई तो दो लोक देवता पढ़ाई थे, डूंगर जी और जवाहर जी, बलजी और बूरजी। उन्हें कहते हैं गरीबों के लोक देवता। और गरीबों की लोक देवी किसे कहेंगे, तो दासी भादी को कहेंगे। ध्यान रखना, अगर पूछ ले कि गरीबों के लोक देवता किसे कहते हैं, अगर आपसे पूछ ले कि बताओ गरीबों के लोक देवता, गरीबों के लोक देवता किसे कहा जाता है, आपको अगर पूछ ले ये बात तो ध्यान रखना है कि गरीबों के जो लोक देवता है वो है डूंगर जी और जवाहर जी। डूंगर जी, जवाहर जी, जिनका संबंध था सीकर से, ठीक है।
इन्होंने क्रांति के दौरान सैनिक छावनी को लूटकर धन का वितरण गरीबों में कर दिया। तो गरीबों के लोक देवता डूंगर जी और जवाहर जी, और गरीबों में संपत्ति बांटकर जिन्होंने समाधि ली थी, गरीबों की जो लोक देवी कहलाएगी वो कहलाएगी दासी भादी। इनके बारे में लिखा हुआ है कि मीठड़ी कस्बे में दादी पीठ मंदिर साढ़े तीन सौ वर्ष पुराना है। ये मंदिर दासी भादी के वैभव त्याग का प्रतीक माना जाता है। इन्होंने अपनी संपत्ति गरीबों में बांटकर समाधि ले ली थी। तो वह कौन सी माता है, वह कौन सी बेटी है जिसके नाम पर नागौर में मंदिर है, जिन्होंने अपनी संपत्ति बांटकर जो है गरीबों में बांटकर खुद क्या ले ली थी, समाधि। तो ऐसी माता का मंदिर कौन सा है, दासी बादा, दासी भादी का मंदिर। अगली जो बेटी है जिसके नाम पर मंदिर बना हुआ है, फूलाबाई। अरे कौन सी बाई है, फूलाबाई। इनके बारे में लिखा हुआ है कि जीवित समाधि ली थी और पर्यावरण रक्षक थी। ध्यान से समझना, फूलाबाई ने भी जीवित समाधि ली थी और ये क्या थी, पर्यावरण रक्षक। जब लोक देवता आप पढ़ते हो तो पर्यावरण रक्षक के रूप में बताओ किस लोक देवता की पूजा होती है, कमेंट करो एक बार। पर्यावरण रक्षक के रूप में किस लोक देवता की पूजा होती है, कमेंट करना शुरू करो एक बार। देखें, एक बार बताना शुरू करो, खूब पढ़ा है आपने कि वह कौन से लोक देवता है जिन्हें पर्यावरण रक्षक माना जाता है। पर्यावरण रक्षक के रूप में किस लोक देवता की पूजा होती है, कमेंट करना शुरू करो एक बार, बताइए। देखिए पर्यावरण रक्षक कौन से लोक देवता को कहते हैं। हाँ मैं हिंट दे देता हूं, विश्नोई संप्रदाय के प्रवर्तक है साहब वो। किस संप्रदाय के प्रवर्तक है, विश्नोई। बिल्कुल, लक्ष्य स्वामी जी का पहला कमेंट आया है, जाम्बो जी, संगीता विश्नोई, सोनू शर्मा, संतरा जाट, अरुणा गर्ग, ज्योति सिंह मीणा, माई शेरावत, अजब सिंह गुजर, गीता राजावत, रिया शर्मा, पवन सिंह, कुलदीप कुमार, मोनिका सिंह, ललिता गुजर, होशियार सिंह, गोविंद जांगिड़, रिया शर्मा, सतपाल सिंह, नीरू, सुनील कोटपुतली, प्रिया मीणा, संजय चौधरी, कन्हैया पारासर, भावना शर्मा, एस के स्टडी, सोनू कुमारी। बिल्कुल राइट आंसर। गीता राजावत, मनीषा खटीक, रिंकी गौर, जाम्बो जी। ध्यान रखना मित्रों कि ध्यान ये रखना है कि जो जाम्बो जी है उन जाम्बो जी को हम कहते हैं पर्यावरण वैज्ञानिक। अरे उन्हें हम क्या मानते थे, पर्यावरण प्रेमी या पर्यावरण वैज्ञानिक मानते थे। तो पर्यावरण वैज्ञानिक के रूप में जो मुख्य पूजा होती है जाम्बो जी की होती है। लेकिन ध्यान ये भी रखना है कि देवनारायण जी को भी पर्यावरण का ज्ञाता माना जाता है। विशेष बात ध्यान रखना कि देवनारायण जी को भी पर्यावरण का ज्ञाता माना जाता है, लेकिन पर्यावरण वैज्ञानिक के रूप में किस लोक देवता की पूजा होती है, जाम्बो जी की। और यहां पर बात कर रहे हैं फूलाबाई के बारे में कि फूलाबाई ने जीवन समाधि ली थी और पर्यावरण रक्षक थी। इनके बारे में लिखा हुआ है कि फूलाबाई राम भक्त थी और पर्यावरण की रक्षक थी। मांझवास गांव में अठहत्तर वर्ष की आयु में जीवन समाधि ली थी इन्होंने। और यहाँ उनके मंदिर में लोग पर्यावरण बचाने और नशा छोड़ने का संकल्प लेकर आते हैं। जो मुख्य हेडलाइन लिखी हुई थी कि फूलाबाई का जो मंदिर है, इस फूलाबाई के मंदिर में जो है वो लोग नशा छोड़ने का संकल्प लेते हैं। उसी फूलाबाई के बारे में हम बात कर रहे हैं कि फूलाबाई ने जीवन समाधि ली थी, पर्यावरण रक्षक थी और इन्हीं के मंदिर में लोग जो है बुरी लत छोड़ने, नशा छोड़ने के लिए संकल्प लेते हैं। तो ये सारी बातें किस माता से संबंधित है? फूलाबाई से संबंधित। अगली जो बेटी है जिसके नाम पर मंदिर है प्रमुख है, बूंगरी माता। अरे कौन सी माता है? बूंगरी माता। ढंग से सुनना। अगली जो बेटी है, अगला जो मंदिर है बूंगरी माता का मंदिर। और लिखा हुआ है कि बाई की मौत पर राजल ने भी प्राण त्यागे थे। अरे ये एक विशेष बात है, ध्यान से समझना। आपने अगर कभी पढ़ा हो तो तेजाजी जब हम पढ़ते हैं तब नाम आता है इनका। तेजाजी जब हम पढ़ते हैं, क्योंकि तेजाजी का संबंध भी नागौर से है। और देखो तेजाजी की बहन, अभी मैं समझाऊंगा सारी गणित, विशेष टिप्पणी सुनो कि बूंगरी माता है और इनके बात बारे में कहते हैं कि बाई की मौत पर इन्होंने अपने क्या त्यागे थे? प्राण त्यागे थे। लिखा हुआ है कि बाई की मौत पर अपने प्राण त्यागने वाली राजल को बूंगरी माता के रूप में पढ़ा जाता है। ध्यान से समझ लेना, तेजाजी की बहन का नाम था राजल, और जब तेजाजी की सर्पदंश से मृत्यु हो गई थी तो तेजाजी के मरने के बाद इसी राजल ने अपने प्राण त्याग दिए थे। और ये राजल वर्तमान में किस माता के रूप में पूजी जा रही है? बूंगरी माता के रूप में। यही लिखा हुआ है कि बाई की मौत पर अपने प्राण त्यागने वाली राजल को बूंगरी माता के रूप में जाना जाता है और वो वीर तेजाजी की बहन थी और खरनाल के पास इनका मंदिर बनाया हुआ है। तो ध्यान रखना, तेजाजी की बहन का नाम है राजल। तेजाजी के मरने पर उनकी पत्नी सती हो गई थी, ये भी मुख्य प्रश्न है। और तेजाजी के मरने पर इनकी बहन ने भी अपने प्राण त्याग दिए थे। बहन का नाम था राजल और इसी राजल को वर्तमान में हम कौन सी माता कहते हैं? बूंगरी माता कहते हैं। और अंतिम जो मंदिर है नागौर में, वो मंदिर है इंदर बाईसा का। कौन सी बाईसा का मंदिर है? इंदर बाईसा। लिखा हुआ है कि देशनोक के बाद इसकी सर्वाधिक मान्यता है। ध्यान रखना, देशनोक में करणी माता का मंदिर है और करणी माता का अवतार दो माताओं को माना गया है। एक तो मैंने आपको भी थोड़ी देर पहले बताया था कि श्री राजल बाईसा को भी करणी माता का अवतार माना जाता है, लेकिन करणी माता का जो प्रथम अवतार माना जाता है वो इंदर बाईसा को माना जाता है। लिखा हुआ है कि इन्हें करणी माता का प्रथम अवतार, अगर पूछ ले कि करणी माता का प्रथम अवतार कौन है तो इंदर बाईसा, और करणी माता का अवतार और किस लोक देवी को भी कहते हैं तो राजल बाईसा को। ये ध्यान रखना है आपको। और लिखा हुआ है कि करणी माता का मंदिर देशनोक के बाद जो सर्वाधिक मान्यता वाला मंदिर है वो इंदर माता का मंदिर माना जाता है। यानी कि इतनी मान्यता है इनकी कि देशनोक में करणी माता की जो ख्याति है उसके बाद राजस्थान में अगर करणी माता की ख्याति किसी मंदिर की है, करणी माता के अवतार के रूप में अगर किसी लोक देवी को पूजा जाता है तो वो कौन सी माता है? इंदर बाईसा। तो आठ माताएं तो ये हो गई और नौवीं कौन सी हो गई? मीराबाई। ये नौ मंदिर जो है वो नागौर में नौ बेटियों के नाम पर बने हुए हैं और सौ परसेंट इनसे जुड़ा हुआ प्रश्न आएगा। एक बार रफ एंड टफ बता देता हूं मैं सारी गणित आपको। देखो मीराबाई जो है जिनका मंदिर नागौर में है, मीराबाई को राजस्थान की राधा कहते हैं, ठीक है। अगर प्रश्न पूछे कि राजस्थान की दूसरी मीराबाई कौन है तो रानाबाई को कहते हैं। प्रश्न आ जाए कि वह कौन सी लोक देवी है जिसने अपना देह त्यागने से पहले खेजड़ी के सूखे हुए पेड़ को वापस हरा भरा कर दिया था, तो ऐसी मान्यता है गिगाई माता की। इसके बाद प्रश्न आ जाए कि करणी माता का प्रथम अवतार कौन है, तो इंदर बाईसा। और इंदर बाईसा के अलावा वह कौन सी लोक देवी है जो करणी माता का अवतार है, तो राजल बाईसा। फिर प्रश्न आ जाए कि वह कौन सी लोक देवी थी या कौन सी महिला थी, बेटी थी जिसका खींचड़ा खाने भगवान श्री कृष्ण आते थे और जिन्होंने अंतिम सांस जगन्नाथपुरी में ली थी, तो कर्माबाई। इसके बाद प्रश्न अगर आ जाए आपका कि गरीबों की लोक देवी अपनी संपत्ति गरीबों में बांटकर किसने अपनी देह त्यागी, तो उत्तर आएगा दासी भादी। इसके बाद प्रश्न आ जाए कि बताइए पर्यावरण रक्षक, पर्यावरण रक्षिका के रूप में वह कौन सी लोक देवी है जिसके मंदिर में लोग नशा छोड़ने का संकल्प लेते हैं, तो उत्तर आएगा फूलाबाई। और फिर प्रश्न आ जाए कि तेजाजी की बहन का क्या नाम था, राजल। और तेजाजी के मरने पर इन्होंने भी अपने प्राण त्याग दिए थे और राजल का जो मंदिर है उसे बूंगरी माता का मंदिर कहते हैं और ये कहाँ स्थित है, नागौर में। तो ये कल की बिल्कुल टॉप हेडलाइन थी, कल की बिल्कुल टॉप मुख्य बात थी जो पूछी जाती है और पढ़ी जाती है और 100% राजस्थान की आगामी परीक्षाओं में इससे संबंधित प्रश्न पूछा जाएगा। तो देखो कितना बड़ा सौभाग्य है, कितना बड़ा संयोग है कि हमें टॉपिक पढ़ना था राजस्थान के प्रमुख स्थल, और प्रमुख स्थलों में सबसे पहला टॉपिक हमने ऐसा पढ़ा जो करंट जीके को जोड़कर विशेष तौर पर पढ़ा है, पढ़ा जाएगा और पूछा जाएगा। तो यह सबसे मुख्य बात थी। कमेंट में डाल लेते हैं। पूनम दागड़ कह रहे हैं आप बहुत अच्छा बोलते हो सर, क्योंकि पढ़ाने में बोलना अच्छे से आना चाहिए तभी क्लास समझ में आती है। बिल्कुल साहब, धन्यवाद आपका बहुत बहुत। संगीता विष्णु जी कह रहे हैं दो सत्तर देख रहे हैं पर लाइक कम है, कोई बात नहीं, देखने दो जितने लोग देखेंगे जो। सचिन राठी, रणजीत सर की क्लास कब होगी? रणजीत सर कौन आ गए भाई, चलो बता देंगे जो भी है जो। Sangeeta Bishnoi ji like and share, धन्यवाद साहब आपका। तो ध्यान रखना है कि नागौर में ये नौ बेटियों के प्रमुख मंदिर है और प्रमुख मंदिर किसका है, मीराबाई का। अच्छा, मीराबाई की बात आ गई तो दो प्रश्न पूछूंगा मीराबाई के बारे में। मीराबाई से जुड़े हुए दो प्रश्न पूछूंगा मैं आपसे, अगर बात आई गई तो बताना शुरू कीजिए, कमेंट करना शुरू कीजिए। बताओ मीराबाई ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? जिस मीराबाई के बारे में आप पढ़ते हो कि जो भगवान कृष्ण को अपना पति मानकर पूछती थी, ठीक है, बताओ उस मीराबाई ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? कमेंट करना शुरू कीजिए। बिल्कुल सही कह रहे हैं करण पटेल जी की मारवाड़ की मीरा गौरीबाई को कहते हैं, बिल्कुल सही है।
अरुणा गर्ग जी, सर आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो। बिल्कुल साहब, सर आज रिकॉर्ड टूट गया, 200 प्लस वाचिंग आ रही है। बिल्कुल सब आप लोगों का प्रेम है। आप देखो आगे बताओ, दासी दासी दासी, बिल्कुल राइट। भावना शर्मा, मनीषा कटीक, इरफान खान, गीता राजावत, रोहित मीणा, आर के शेखावत, अरुणा गर्ग, राजकुमारी, आर के शेखावत, योगेश शास्त्री, आर जे परियार, ज्योति, वंदना पाटीदार, पिंटू, योगेश मीणा, सोनू शर्मा, रिया शर्मा, प्रिया शर्मा, होशियार सिंह माई, शेरावत हनुमान बीचा, बिल्कुल सबका राइट आंसर। मीराबाई ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? दासी संप्रदाय की। ध्यान रखना है आपको कि मीराबाई ने किस संप्रदाय की स्थापना की थी? दासी संप्रदाय की। तो दासी संप्रदाय का संबंध किससे जुड़ा हुआ है? मीराबाई से। कि मीराबाई ने दासी संप्रदाय की क्या की थी? स्थापना की थी। आ गई बात समझ में? मीराबाई से जुड़ा हुआ अंतिम प्रश्न मैं आप लोगों से पूछना चाह रहा हूं, और अंतिम प्रश्न जो मीराबाई से जुड़ा हुआ है वो मैं ये पूछना चाह रहा हूं दोस्तों कि मीराबाई के मुख्य जो उपनाम है वो दो उपनाम है। ध्यान से सुनना, प्रश्न क्या है। मीराबाई का वास्तविक नाम था पेमल। वास्तविक क्या नाम था? पेमल। पेमल अलग है, पेमल दे अलग है। पेमल दे तेजाजी की पत्नी का नाम है और पेमल मीराबाई का वास्तविक नाम था। मीराबाई को राजस्थान के इतिहास में दो नामों से जानते हैं। एक तो हम इसे कहते हैं राजस्थान की राधा, एक तो क्या कहते हैं? राजस्थान की राधा। बताओ राजस्थान की राधा के अलावा मीराबाई को राजस्थान के इतिहास में अन्य किस नाम से जाना जाता है, वो कमेंट करना शुरू कीजिए। अब राजस्थान के इतिहास में राजस्थान की राधा के अलावा मीराबाई को और किस नाम से जाना जाता है, वो कमेंट करना शुरू कीजिए। आप लोग करिए कमेंट। ममता खत्री जी कह रहे हैं nice super duper class sir. बिल्कुल साहब, आप लोग जुड़े रहिए, आपकी जितनी भी उम्मीदें हैं उन सब पर हम खरा उतरेंगे। और बार बार वही इतिहास की लाइन याद करनी है अपने को कि द्वंद्व कहाँ तक पाला जाए, युद्ध कहाँ तक टाला जाए, तू भी है राणा का वंशज, फेंक जहां तक बाला जाए, और दोनों तरफ लिखा हो भारत, सिक्का वही उछाला जाए। तो बिल्कुल पिंकी सोनी जी कह रहे हैं केशबो भाई, खुशबू भाई, नहीं नहीं नहीं, देखो बड़ा रोचक प्रश्न है और अच्छे अच्छों की बस की बात नहीं आंसर देने की। गीता राजा जी बता रहे हैं कसबू भाई, कसबू भाई साहब उपनाम पूछ रहा हूं मैं। हाँ, मीराबाई को घर में किसी भी नाम से कहते होंगे, वो नहीं पूछ रहा। उपनाम जैसे राजस्थान की राधा मीराबाई, बताओ इसी तरीके का कोई और दूसरा नाम है जो मीराबाई के संदर्भ में लिया जाता है, बताओ कौन सा है वो? अभी तक किसी ने भी नहीं बताया। राजस्थान, रिया शर्मा जी बता रहे हैं राजस्थान की मीरा। अरे मीरा तो मीरा ही है, राजस्थान की, भारत की क्या करेगी। हाँ, राजस्थान की कोकिला, अरे वाह यार हनुमान बीचा जी, राजस्थान की कोकिला कहते हैं मीराबाई को, गलत। गीता राजा जी बोलो आप ही, मैं तो बताऊंगा इसे, आप बताओ। देखें वंदना पाटीदार जी नहीं पता है सर, आर के शेखावत जी राजस्थान की कोकिला, <laughs> प्रदीप मीणा राजस्थान की राधा, बता दिया राधा तो मैंने। बाबा भोलेनाथ कहते आज तो खतरनाक चल रही है क्लास, बिल्कुल खतरनाक चलेगी आज, तबीयत में सुधार है अपने थोड़ा।
बंटी राजपूत सर ये पेपर टेलीग्राम पर सेंड कर देना। बिल्कुल PDF टेलीग्राम पे मिल जाएगी आप लोगों को, विदाउट टेंशन रही है। प्रश्न का आंसर दीजिए। मणिकर्णिका, क्या बात है, पूनम धाकड़ जी कह रहे हैं मणिकर्णिका। अरे मणिकर्णिका तो रानी लक्ष्मीबाई का नाम था, चित्तौड़ की मीरा। गलत आंसर, अभी तो किसी ने भी आंसर एक भी नहीं बताया। अब सुन लो ध्यान से, मैं बताता हूं आपको। मीराबाई को तो एक तो हम कहते हैं राजस्थान की राधा, क्या कहते हैं? राजस्थान की राधा। और एक इसी मीराबाई को हम कहते हैं राजस्थान की राबिया, राजस्थान की राबिया कहते हैं साहब, ध्यान रखना। कभी अगर सूफी आंदोलन पढ़े हैं तो राबिया का नाम पढ़ा होगा आपने। राबिया प्रथम मुस्लिम महिला संत हुई है, ध्यान से समझना, प्रथम मुस्लिम महिला संत के रूप में किसे पढ़ा जाता है? राबिया को। और प्रथम हिंदू संत के रूप में किसको पढ़ा जाता है? मीराबाई को। इसलिए राजस्थान की राबिया भी किसे कहा जाता है? मीराबाई को कहा जाता है, ध्यान रखना। तो राजस्थान की राबिया और राजस्थान की राधा, ये दोनों नाम किसके हैं दोस्तों? मीराबाई के। आ गई बात समझ में आप लोगों को?